जहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की आप बैठिये मैं बताता हूँ अनुबव आप भी बैठिये असोगी आप भी बैठिये जहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की तो यह सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में है मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालेटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी-बड़ी बाते नहीं है जी ये अलग-अलग माद्यों में से आपको साहिद पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं तो हमें बीना जरूरत के कहीं इकठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार-बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करनी चाहिए अपने चहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार-बार छूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना यह है कि यह खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ चोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे यह फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर यह छीटे गिरते हैं उसमें यह वायरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती है तो कोशिच यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथि को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथि के संपर्क में आया है तो उसको बहुत गवराने की जुरूरत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नजदी की अस्पताल में चेक करवा लीजिए यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इनफेक्शन होने की आशंका ज़्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए गलव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या च्षिंकते समय जो हवा निकलती है उसके चाहिए जो छोटे छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं मास्क को एड्जेस करते हमारा हाथ बार बार मूँ और को छूता है इससे बचाव की जगह इंफेक्शन फैलने की आशनका बढ़ जाती है साथ यो ऐसे समय में अफ्वाएं भी तेजी से फैलती है कोई कहता यह नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चार नई चीजी लेकर के आ जाएंगे कि यह खाने से करोना वायरस से बचा जा सकता है धीकना करने से बचा जा सकता है मेरी सभी देश्वास्य प्राथना है महर्बानी करके इन अफ्वावों से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक नबर जाए और हां पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है अगर किसी कारण से हमने यह आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाएं इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समयता यह उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए बाते हैं शाहिद डॉक्तर लोग भी आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताएए डराओं ने डरने की जरूत नहीं है भाई पैदा करने की जरूत नहीं है अफाई फलाने की जरूत नहीं है बस इतनी सीच चिंता करनी है